नमस्कार दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है घर का जो नमक होता है किस प्रकार आपकी दरिद्रता को दूर कर सकता है। सबसे पहले तो धन के आगमन के लिए नमक के एक बहुत प्राचीन उपाय किए जाते हैं। हमारे बड़े बुजुर्ग भी जो है नमक दान करते थे तथा नमक के कई प्रकार के उपयोग जो है आपके जीवन में किए जा सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ये बताना ज़रूरी होगा, काफ़ी सवाल आए थे कि नमक का पोचा जो हम लगाते हैं वो क्या घर के नमक से ही लगाना चाहिए? तो जी बिल्कुल नहीं। जो घर का नमक होता है यानी कि जो समुद्री नमक होता है उसे कभी भी ज़मीन पर नहीं गिराना चाहिए। अगर आपके घर का नमक की बॉटल जो है खुली हुई रहती है सदैव या बहुत पुरानी या टूटी फूटी हुई है तो उसे कम से कम बदल दीजिए, या अगर बदल नहीं सकते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि जो बॉटल हो साफ़ हो, यानी कि उसकी सफाई की हुई होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गंदगी नहीं लगी हुई होनी चाहिए उस पर, और जो उसका ढक्कन होता है सदा बंद होना चाहिए। जहाँ तक पोछा लगाने की बात है नमक से, तो वो होता है समुद्री नमक। नमक जो होते हैं तीन प्रकार के आते हैं, काला नमक, समुद्री नमक तथा हमारा जो है पहाड़ी नमक, जो कि हम पोछा लगाने के लिए या हमारे वास्तुशास्त्र में यूज़ करते हैं। हिमालयन रॉक सॉल्ट भी जिसे कहा जाता है, सेंधा नमक के नाम से भी ये बहुत प्रचलित रहता है। ऐसा कहा जाता है इस नमक को अगर आप अपने घर में रखते हैं तो घर से गरीबी जो है अपने आप दूर हो जाती है। इसका अगर पोछा ना लगा सके तो आजकल तो मार्केट में बहुत सुंदर सुंदर इसके स्टैचूज मिल जाते हैं, इसके जो लैंप मिल जाते हैं, और अगर आप ज़्यादा नहीं रख सकते हैं तो एक कांच की कटोरी में छोटा सा हिमालयन रॉक सॉल्ट या जो पहाड़ी नमक, समुद्री नमक, सेंधा नमक, आप कुछ भी कह लीजिए, उसे रख सकते हैं। मेन डोर के पास रख लीजिए या हॉल में रख लीजिए जहाँ पर लोगों का आना जाना सबसे ज़्यादा होता है। ऐसा कहा जाता है सिर्फ अगर ये उपाय भी कर लेते हैं तो घर से जो है नेगेटिविटी जाती है और सबसे ज़्यादा जो है पति पत्नी के रिश्ते बहुत मधुर होने लगते हैं। क्योंकि पति पत्नी के रिश्ते अगर बिगड़ते हैं, झगड़ा बहुत होता है, शक बहुत होने लगता है आपस में, या कहीं ना कहीं आपको लगता है कि एक दूसरे की बात नहीं समझ पाते हैं दोनों, तो आप सभी को ये उपाय करना चाहिए। अगर आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं, परिवार बहुत बड़ा है, तो पति पत्नी को अपने बेडरूम में जो है जहाँ पर भी खिड़की हो वहाँ पर एक कांच की कटोरी में आ, सेंधा नमक या हमारा समुद्री नमक या आप जो भी कहते हैं हिमालयन रॉक सॉल्ट, इसे आप रख दीजिए। साथ में अगर एक कपूर भी रख लेंगे तो आपके जीवन में जो है आपको उसकी पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी और धन के मार्ग अपने आप खुलने लगेंगे। क्योंकि ऐसा माना जाता है सप्ताह के सभी दिन केवल गुरुवार को छोड़कर हमें गुरुवार को जो है नमक का पोछा अपने घर में नहीं लगाना चाहिए। इस बात का ध्यान रखें, वास्तु का बहुत सिंपल नियम है, परंतु ये बहुत से लोगों को नहीं पता है। तो आपको सप्ताह भर जो है घर में अगर आप पोछा लगा सकते हैं समुद्री नमक से तो लगाइए, अगर नहीं लगा सकते हैं तो आप सिर्फ ये कटोरी में जो है नमक का ये उपाय करके देख लीजिए, आपको बहुत सा लाभ मिलेगा।
इसके अलावा नमक का दान जो है आपके जीवन में रुके हुए धन को, व्यापार को बढ़ाता है तथा घर में दरिद्रता को दूर करता है। ये उपाय कोई भी कर सकता है। बहुत से मेरे मुस्लिम भाई बहनों के कमेंट आते हैं कि हम क्या कर सकते हैं, तो आपके लिए भी जहाँ भी आप जाते हैं नमक का दान करना बहुत महादान माना जाता है। जहाँ पर भी भंडारे चलते हैं या जहाँ पर भोजन की व्यवस्था होती है, आप ये किसी कन्या के विवाह में भी दान कर सकते हैं। अगर आपके किसी रिश्तेदार की कन्या का कोई विवाह हो रहा है तो उस समय पर नमक दीजिए, आप खाने का सामान दीजिए अपनी तरफ से, या मंदिरों में या मस्जिद में या जहाँ भी आप जाते हैं गुरुद्वारों में, तो लंगर की अगर व्यवस्था होती है, भंडारों की व्यवस्था होती है, तो उस समय पर आप जो है नमक अपने खरीदे, मतलब आपके खुद के खरीदे हुए पैसे से, यानी आपका जो धन होता है या आपके हस्बैंड का जो धन होता है, माता-पिता का जो धन होता है, उसी से खरीद के जो है नमक का दान करें। आप देखें आपके जीवन में कोई भी मनोकामना धन को लेकर जो होगी अपने आप पूरी होने लगेगी, क्योंकि ये बहुत छोटा सा उपाय है और इसे करने के बाद आपके जीवन में जो है बहुत से मार्ग खुलते हैं। तथा ऐसा माना जाता है कि जन जितने भी मतलब आते हैं, जन सेवा जब होती है वहाँ पर और भंडारे लगते हैं या लंगर होते हैं, उस समय पर जब सामूहिक तौर पर वो भोजन वितरित किया जाता है, उस समय पर जब लोग उसे ग्रहण करते हैं तो आपके जितने भी नौ ग्रह होते हैं वो शांत हो जाते हैं। राहु, केतु और शनि की सबसे पहले आपको जो है उन सभी से कष्टों से मुक्ति मिलती है, साथ ही साथ उसकी पॉजिटिविटी जो है आपको अपने जीवन में दिखने लगेगी। काफ़ी सवाल आए थे कि हमें धन तो मिलता है दीदी, परंतु उनकी जो बरकत है वो नहीं हो पाती, यानी कि हमारे घर में जैसे हम कह देते हैं धन की बरकत नहीं है, सामान की बरकत नहीं है, किचन में बरकत नहीं है, तो उसके लिए क्या करें? तो धन की प्राप्ति होना एक अलग होता है, परंतु घर में बरकत होना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो उसके लिए आपको नमक को कांच के पात्र में रखकर उसमें पाँच लौंग जो होती है, फूल वाली लौंग यानी साबुत लौंग जो होती है, उसे रख दें। इससे जो है धन की आवक जो है होने लगती है, साथ ही साथ बरकत बनने लगती है। इससे जहाँ एक और आपको नमक के कारण घर में पॉजिटिविटी बनेगी, खुशियाँ आएँगी, वहीं लौंग जो है बुरी नज़र से भी आपको बचाता है। तो अगर आप एक कांच की कटोरी में या कांच के ग्लास में, जो क्लियर ग्लास होता है, ट्रांसपेरेंट या ट्रांसपेरेंट जो कांच की कटोरी होती है, और ये उपाय आपको कांच में ही करना है, इसमें स्टील, लोहे, प्लास्टिक का कोई भी अन्य बर्तन नहीं चलेगा, ये उपाय आपका कांच में होगा। नमक जो होगा आपके घर का ही नमक आपको लेना है, जो नमक आप खुद ग्रहण करते हैं। पाँच लौंग जो होगी, साबुत लौंग आपको उसमें रख देनी है। सुबह के समय ये कार्य करना है। अगर आप नहीं चाहते हैं कि किसी को ये दिखाई दे तो जहाँ पर पूजा करते हैं, जहाँ पर आप मेडिटेशन या ध्यान करते हैं, जहाँ पर आपका पूजा करो, वहाँ पर आपको ये कटोरी रखनी है। उसके बाद आप देखिए आपके घर में धन की बरकत कितनी होने लगेगी। हफ्ते या महीने में ये आपको चेंज करना है। जब भी चेंज करने लगे तो इस कटोरी को ले जाकर किसी पेड़ के जड़ में आपको ये नमक और लौंग डाल देनी है और वापस कटोरी घर लेकर आनी है और उसके बाद इसमें वापस से आपको नमक और जो लौंग है रख देना है। अलावा व्यक्तिगत बाधा यानी कि नज़र बहुत लग गई है, व्यापार बहुत अच्छा चल रहा था, एकदम से बंद हो गया है, धन रुक गया है, झगड़े अचानक होने लगे हैं, ये सब जो है व्यक्तिगत बाधाएँ होने लगती हैं। कई बार हम नज़र दोष के शिकार हो जाते हैं, कई बार आ, हमारे ग्रह जो है विपरीत चाल चलने लगते हैं, तो उसके लिए नमक, एक चुटकी नमक का ही बहुत आसान आपको उपाय बता देते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके काम अचानक से रुक गए हैं, अचानक से झगड़े होने लगे हैं, अचानक से कोई दुविधा आ गई है, तो ये व्यक्तिगत बाधा को आपको दूर करने के लिए चुटकी भर नमक लेना है। शाम के समय अपने सिर के ऊपर से तीन बार आपको उतार लेना है, क्लॉकवाइज यानी घड़ी की चाल में आपको ये उतार लेना है तीन बार। और आपको ये जो है तीन दिन लगातार काम करना है और आपको इस नमक को ले जाकर शौचालय में फ्लश कर देना है। ये कार्य अगर आप तीन दिन कर देते हैं तो आपके ऊपर कितनी भी विपरीत बाधा हो, व्यक्तिगत बाधा हो, कलेश हो रहा हो, लड़ाई झगड़े हो, कोई कलंक लग गया हो, तो उन सभी से आपको जो है मुक्ति मिलती है। इसके अलावा काफ़ी सवाल आए थे कि जब भी हम कोई कार्य करते हैं तो हमारा कार्य अचानक से रुक जाता है। जैसे हमने लोन अप्लाई किया है, हमें लगता है कार्य होने वाला है, परंतु अचानक से कोई कार्य ऐसा आता है या पेपर ऐसे रह जाते हैं कि वो कार्य अटक जाता है। धन का जो है हमारा सौदा पक्का हो गया और एकदम से सौदा रुक गया है, या हमें कहीं से धन मिलने वाला होता है और अचानक से धन आना बंद हो जाता है। कहीं पर पैसा लगाया है परंतु वो कार्य आगे नहीं बढ़ पा रहा है या पैसा कहीं रुक गया है। मन में अगर बेचैनी भी बहुत ज़्यादा होने लगती है, लड़ाई झगड़े आपको लगता है कि कुछ एक दिन से बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, या आप कहीं ना कहीं जो है अपने आप में बहुत नेगेटिव फील कर रहे हैं, क्योंकि जब आपको नज़र लगती है तो सबसे पहले आपका जो है सिर भारी होने लगता है, आंखों में जलन होने लगती है। ये बहुत बड़ी नज़र का सबसे पहला जो हम देखते हैं, इसी प्रकार देखते हैं कि आंखों में बहुत ज़्यादा जलन होने लगती है, सिर बहुत भारी होने लगता है, बेचैनी बहुत होने लगती है, तो उसके कारण भी कई बार आपके कार्य जो है अटक जाते हैं। ऐसे समय में आपको एक चुटकी नमक लेकर जो है नहाने की पानी में रख डालना है और उसके बाद उसी से स्नान करना है। तीन चार दिन लगातार कीजिए। अगर कोई कार्य आपका होने वाला है तब ये तीन चार दिन पहले ही ये कार्य शुरू कर दीजिए, तो जो कार्य होने वाला होगा उसमें हंड्रेड परसेंट आपको सफलता प्राप्त होगी। कोई भी बुरी चीज़ जो है आपके आड़े नहीं आ पाएगी, कोई भी नज़र बाधा या अगर आपकी कोई ग्रह दोष भी रहेंगे तो नमक के पानी से स्नान करने के बाद वो जो है शांति और शांति की तरफ चले जाएंगे। साथ ही साथ आपका वो जो कार्य बिगड़ना भी होगा तो बिगड़ नहीं पाएगा और आपको हंड्रेड परसेंट जो रिजल्ट है आपके कार्य के प्राप्त होंगे। अब यहाँ पर आप सभी को एक उपाय बताऊंगी जो कि आप हर हफ्ते ज़रूर करें, पति पत्नी बच्चे सभी उपाय करें। ऐसा माना जाता है अगर आपके घर पर कोई अनिष्ट शक्तियाँ या आपके जीवन में कोई ऐसी शक्तियाँ प्रवेश कर देती हैं जिनके कारण आपको बहुत सी तकलीफ उठानी पड़ती है या आपका मन पूजा पाठ में नहीं लगता है, मन बेचैन बहुत रहता है, बहुत नेगेटिविटी आ जाती है, दूसरों के बारे में बुरा ही सोचते हैं, अपनी जो प्रतिभा है लोगों के सामने नहीं दिखा पाते हैं, अंधेरे में रहने का बहुत मन करता है, कहीं ना कहीं आपका मन जो है उदासीन हो जाता है, घर में मन नहीं लगता, बाहर मन नहीं लगता है, पढ़ाई में मन नहीं लगता है, तो आप सभी को ये उपाय करना चाहिए। एक बाल्टी या टब में जो है आप समुद्री खड़ा नमक जो होता है या सेंधा नमक जिसे हम कहते हैं, उसे डालकर जो है 10 मिनट अपने जो पैर हैं उसमें भिगो के रखिए। तथा आपके जो भी इष्ट देव हों, अगर आपको नहीं पता ओम नमः शिवाय का ओम का जाप कर सकते हैं आप, आप जो है किसी भी मंत्र का जाप कर सकते हैं, आपके गुरु मंत्र का जाप कर सकते हैं। कोई मंत्र नहीं आता है तो आप जो है गायत्री मंत्र को केवल सुन भी सकते हैं, परंतु 15 मिनट जो है आपको बहुत रिलैक्स होकर अपने पैर जो है बाल्टी में डाल के रखने हैं। और ये जो ये उपाय है, ऐसा करने से आपके जीवन में जितनी भी अनिष्ट शक्तियां हैं घर के बाहर चली जाती हैं, आपके शरीर से बाहर चली आती है। और जिनको बुरा प्रभाव होता है, अगर वो ये कार्य करते हैं तो उन्हें पसीना बहुत आने लगता है, उनकी आंखों में जलन होने लगती है, कान में खुजली होने लगती है, सिर में उन्हें खुजली होने लगेगी। इसके अलावा जो है उन्हें उबासी आने लगेगी या नींद आने लगेगी। अगर ये आपके साथ होता है तब तो मैं आपको कहूँगी कि ये उपाय आप हर हफ्ते करें। अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन से जितनी भी नेगेटिविटी तो साथ ही साथ जाएगी, धन के मार्ग भी खुलने लगेंगे और साथ ही साथ आपके जितने भी नौ ग्रह हैं वो शांत होकर आपको बहुत सा धन लाभ देंगे। और बहनों, एक चुटकी नमक का ये जो उपाय है, इनमें से आप कोई भी एक उपाय करके देखिए, आपके जीवन में आपको जो है सभी बाधाओं से मुक्ति मिलेगी। साथ ही साथ एक चुटकी नमक जो है आपके जीवन में धन के मार्ग खोलेगा। तो मैं आशा करती हूँ आज का ये नमक वाला वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।